हेलो दोस्तों आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल में वेलकम है दोस्तों आज मैं एक बहुत इंपोर्टेंग टॉपिक के बारे में बताने जा रहा हूं और वो टॉपिक है एलेक्ट्रिक वहिकल सेटिंग जो के गूगल मैप का एक निया फीचर है जी हैं दोस्तों हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसमें मैं आपको बताता हूं कि एलेक्ट्रिक वहिकल सेटिंग आपने गूगल मैक में किस तरह आउन करना है और इसका फाइदा आपको क्या होने वाला है तो इसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले गूगल मैप को खोल लेन उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है प्रोफाइल पर क्लिक कर लेना उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है सेटिंग पर क्लिक कर लेना उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है उसके बाद आपने दोस्तों नीचे स्क्रोल डाउन करके अलेक्ट्रिक वहिकल पर क्लिक कर देना है उसके बाद दोस्तों अगर आपने कुछ कोई options वए हुआ है तो इस तरह का interface आ जाएगा अगर कोई select नहीं किया हुआ है अगर किया हुआ है तो इस तरह इंटर फिजा को तो पिर का इंटरस आपके सामने आजाएगा और कोईबी चीज़ नहीं यह एलेक्ट्रिकल वहिकल के पलग्ज हैं जो पहला है जेवन डबल सेवन टू है इसी तरह सी सी एस कॉंभो वन है टाइब टू है सी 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 एस कमबो टू है चैर्डेमो है टैसला है और वाल आउटलूट है यह अभी तक के डिफरेंट जो charging plugs हैं वो हैं लेट्स पोज हाँ आपके पास टेसला charging plug है जो भी गाड़ी है उसमें टेसला plug लगा हुआ है तो आपने क्या करना है उसको on कर देना जैसे ही आप उसको on करेंगे तो google map आपको इस टेसला के जो भी charging station आपके करीब तरीन वोड़ी खाना शुरू कर देगा और अगर आपने अपनी electric vehicle को recharge करना है तो आप easily वो point locate करके charging station locate करके वहां पहुंच के अपनी गाड़ी को recharge करवा सकते हैं तो चलें दोस्तों हम पीछे जाके check करते हैं कि जहां मैं बैठा हूँ यहां से करीब तरीन टेसला का charging station कहां है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा पीछे गूगल मैप की तरफ जाना पड़ेगा और वहां जाके आपने क्या करना है simply यह इनको यह जो option है hotel coffee, grocery इसको ऐसे scroll करते जाना है और फिर आपने more पे more पे जैसे ही आपने क्लिक करना है आप नीचे को चले जाएंगे जैसे ही आप नीचे जाएंगे आपको एक मिलेगा services में electrical vehicle पे खेज उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप electric vehicle पे click करेंगे तो आपके करीब train stations आ जाएंगे आप देखेंगे गिर्जा चौक लहोर 3.5 माइल्स मेरी लोकेशन से दूर है अलेक्टरिक वहिकल चारजिंग स्टेशन और एक क्या है शेरली रोड अपोजेट टू एक्सपो सेंटर वहां भी है वहां कौन सा है वहां चैडेमो लगा हुआ तो इस तरह दोस्तों क्या है अगर आपके पास अलेक्टरिकल वहिकल है तो आप इस सेटिंग को आउन करके अपना करीब तरीन चारजिंग स्टेशन तलाश कर सकते हैं उमीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो इंफार्मेटिव लगी होगी और ये भी उमीद करता हूँ कि अगर आपको ये मेरी वीडियो इंफार्मेटिव लगी है तो आप इसको लाइक जरूर करेंगे और आखिर में आपसे दर्खवास है कि मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दीजेगा आप तमाम का शुक्रिया